शुक्राचार्य के शाप से जब महाराज ययाति एकाएक बड़े हो गया था, उन्होंने अपने पाँच पुत्रों से उनकी युवावस्था मांगी। ज्येष्ठ पुत्रों यदु, तुर्वशु, दुहु और अनु ने उनका अनादर करते हुए अपनी युवावस्था देने से मना कर दिया, पर उनके छोटे पुत्र पुरु ने उनकी आज्ञा का पालन करते हुए उन्हें अपनी युवावस्था दान कर दी और बदले में उनका बुढ़ापा ले ले लिया। बुजुर्ग ययाति युवा हो गए और युवा पुरु बुजुर्ग हो गया। लंबे समय तक समस्त सुखों को भोगने के पश्चात एक दिन ययाति पुरु के पास आए और कहा, पुत्र, अब तुम अपनी युवावस्था ले लो और मुझे मेरा बुढ़ापा दे दो। तुमने मेरी इच्छा का सम्मान करते हुए अपनी युवावस्था मुझे दे दी, सो मैं बहुत प्रसन्न हूँ। अब से यह राज्य भी तुम्हारा है, तुम सुखी पूर्वक इसका भोग करो। मैं अब वन में जाकर तपस्या करते हुए अपना अंतिम समय बिताना चाहता हूँ। भोग मनुष्य को कभी संतुष्टि नहीं दे पाते। मनुष्य जितना अधिक सुखों का भोग करता है, उसकी भोग लालसा उतनी ही तीव्र होती जाती है। पुरु मुस्कुराए और पूछा, आपकी इच्छा का सम्मान करना मेरा धर्म था, किंतु क्या आप संतुष्ट हैं पिताश्री? ययाति ने उत्तर दिया, नहीं, हजार वर्षों का विलास भी मुझे संतुष्ट नहीं कर पाया, किंतु तुम्हें तुम्हारी वस्तु तो वापस करनी ही थी, सो चला आया हूँ। पिताश्री, यदि आप संतुष्ट नहीं हैं, तो आगे भी मेरी युवावस्था रख सकते हैं। मुझे इसकी आवश्यकता नहीं है, क्योंकि मैं अपनी अवस्था से संतुष्ट हूँ। मुझे सुख का लोभ नहीं है। नहीं मैं आपको अपनी युवावस्था देने के बदले आपसे राज्य लेना ही चाहता हूँ। पुरु ने प्रसन्नतापूर्वक कहा। ययाति ने आश्चर्य से देखा आपने साधु पुत्र की ओर, उसके मुख पर दिव्य कांति भरी हुई थी। पुरु उनके भाव समझ गए और कहा, भोग मनुष्य को कभी संतुष्टि नहीं दे पाते पिताश्री। मनुष्य जितना ही अधिक सुखों का भोग करता है, उसकी भोग लालसा उतनी ही तीव्र होती जाती है। मनुष्य को संतुष्टि त्याग से मिलती है। ययाति देर तक सोचते रहे, फिर कहा, तुमने ठीक कहा पुत्र, भोगों से मुझे हजार वर्षों में भी संतुष्टि नहीं मिली, पर अब मैं संतुष्टि चाहता हूँ। यह मुझे त्याग से ही मिलेगी। मैं अब यह युवावस्था त्यागना चाहता हूँ, तुम इसे ले लो। पुरु ने हंसकर स्वीकार कर लिया। वे युवा हो गए और ययाति बुजुर्ग बन गए और वन की ओर चले गए। यह कथा महाभारत से ली गई है और हमें जीवन के एक महत्वपूर्ण सिद्धांत को समझाती है, भोग से कभी संतुष्टि नहीं मिलती। ययाति का अनुभव बताता है कि जितना अधिक व्यक्ति भोगों में लिप्त होता है, उसकी इच्छाएं उतनी ही बढ़ती जाती हैं। ययाति के पुत्र पुरु ने इस सत्य को समझते हुए अपनी युवावस्था त्याग कर ययाति को दी और खुद बुजुर्ग अवस्था को अपनाया, लेकिन उन्होंने इसे बेमन से नहीं, बल्कि खुशी खुशी स्वीकार किया क्योंकि उन्हें त्याग में ही संतुष्टि मिली। इस कथा से यह सीख मिलती है कि असली संतुष्टि त्याग और संतोष में ही है, न कि भौतिक सुखों के भोग में। ययाति ने अंत में इस सत्य को स्वीकार किया और त्याग के माध्यम से शांति प्राप्त करने का निर्णय लिया। यह कहानी हमें जीवन में त्याग, संतोष और धैर्य के महत्व को समझने का संदेश देती है।